करेंगे TRADING LEVELS के। मैं हूँ GARY और आप देख रहे हैं TRUE TRADING। सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट अगर कुछ है इंट्राडे TRADING में आपको प्रॉफिट कमाने के लिए तो वो है TRADING LEVELS। TRADING LEVELS सिर्फ कोई मामूली LEVELS नहीं होते, ये दर्शाते हैं, ये दिखाते हैं हमको किस पॉइंट पर बायर्स और सेलर्स की कितनी क्वांटिटी है और उसके अकॉर्डिंग हमारा जो मार्केट है वो प्राइस एक्शन देके किस तरह रिएक्ट करेगा। अगर आपको पता हो कि कहाँ पे कितने बायर्स हैं, कितने सेलर्स हैं, तो आप आसानी से ये डिसाइड कर सकते हो कि यहाँ मुझे शॉर्ट जाना है कि मुझे यहाँ पे लॉन्ग जाना है। इसीलिए आपको अगर आप TRADING LEVELS मार्क करना सीख जाएँ तो आपके लिए ये एक सिंगल मोस्ट जो पॉइंट है आपकी प्रॉफिटेबल जर्नी, जर्नी को और आगे बढ़ा सकता है, आपको एक प्रॉफिटेबल trader की तरफ और एक कदम बढ़ा सकता है। बाकी और भी कुछ जैसे कि ट्रेड, प्राइस एक्शन, आपका ओपन इंटरेस्ट, आपको ये ध्यान रखना है कि जो जितनी भी चीज़ें होती हैं ये सब कोइंसाइड करती हैं, एक दूसरे से रिलेटिव होती हैं। और ख़ासकर प्राइस एक्शन का, ये जो प्राइस एक्शन होता है वो की रोल प्ले करता है हर जगह, वही MASTER है और वही स्लेव है। अगर आपने उस पर मास्टरी कर ली तो आपसे आगे कोई नहीं निकल सकता, और वो सिर्फ कब होगा जब प्रैक्टिस करेंगे। तो आज हम बात करेंगे TRADING LEVELS की और कैसे आप अपने TRADING LEVELS को मार्क करके उन पर कैसे आपको एक्ट करना है, कैसे रिएक्ट करना है, कैसे उन पर काबू करना है और फाइनली प्रैक्टिस के साथ कैसे आपको उन पर मास्टरी करनी है और अपने आप को एक प्रॉफिटेबल trader, trader के रूप में निखारना है। चलिए स्टार्ट करते हैं। In trading, if you know where are buyers and sellers, you can know where you are, need to make your entry and where you need to exit, and this will decide the probability of your success. अगर आपको मालूम हो कि कहाँ पे सेलर्स हैं, कहाँ पे बायर्स ज़्यादा हैं, उस हिसाब से आप अपना स्टेप ले सकते हो ना। आपको पता है कि यहाँ पे बायर्स हैं तो मुझे यहाँ पे एक लॉन्ग पोजीशन लेनी चाहिए। आपको पता है कि इस पोजीशन पे सेलर्स हैं तो मुझे यहाँ पे एक शॉर्ट पोजीशन लेनी चाहिए। मैक्सिमम टाइम हमको मालूम नहीं होता है कि कहाँ पे कितने सेलर्स कितने हैं। लास्ट टाइम मालूम था क्योंकि पोजीशन हमने लास्ट, हमारे पास हिस्ट्री पहले से अवेलेबल रहती है, हमारे पास फ्यूचर अवेलेबल नहीं होता है। हमको अपने पास्ट में देख के अपने फ्यूचर को TRADING में समझना पड़ता है, पर हर टाइम ये काम नहीं करता। इसीलिए आपको TRADING LEVELS जाना ज़रूरी है। आप हिस्ट्री को देख के कहाँ पे क्या Resistance क्या Support मिला था, आप उसको देख के अपने फ्यूचर के लिए आप आपका जो सेटअप है वो नहीं कर सकते हो। आपको करंट स्टेट देखना होता है। और TRADING LEVELS क्या होते हैं, हमें टाइम फ्रेम पे, आप टाइमली टाइम फ्रेम पे, रिपीटेटिव टाइम फ्रेम पे एक अच्छे LEVELS दर्शाते हैं, अगर आप उनको सही से मार्क करना सीख जाएँ तो।
तो सबसे पहले जिन लोगों को ज़्यादा पता नहीं है, जो बिल्कुल स्टार्टिंग में TRADING LEVELS होते गए हैं, TRADING LEVELS जो होते हैं ये simply they are simply the points of support and resistance. ये वो पॉइंट हैं, ये वो हिस्से हैं जो सपोर्ट और Resistance का काम करते हैं। अब है कि Support और Resistance क्या होता है। तो जो सपोर्ट होता है, जैसा कि इसका नाम ही सपोर्ट है, ये आपके प्राइस एक्शन को सपोर्ट करता है। आपकी जो भी आप स्टॉक स्टॉक है आपके पास, इंडेक्स है जिस पे भी आप ट्रेड कर रहे हो, उसको सपोर्ट प्रोवाइड करता है। हम सपोर्ट मतलब इसलिए बोलते हैं क्योंकि वहाँ से गिर, सपोर्ट का काम क्या होता है, किसी भी चीज़ को गिरने से रोकना, किसी भी चीज़ को कम होने से रोकना, उसको हमेशा ऊपर उठाना। इसलिए सपोर्ट वो पॉइंट होता है चार्ट में एक प्राइस एक्शन के थ्रू जहाँ पे बायर्स हमेशा हैवी क्वांटिटी में होते हैं। बायर्स की जो संख्या होती है वो ज़्यादा होती है सेलर्स से, खासकर जितनी ज़्यादा मात्रा में, जितनी ज़्यादा क्वांटिटी, जितनी ज़्यादा मल्टीप्लायर में बायर्स की जो क्वांटिटी रहेगी वो सेलर्स ज़्यादा होगी, उतना अच्छा वो सपोर्ट कंसीडर किया जाता है। क्योंकि जब बायर्स ज़्यादा होंगे तो जितने भी सेलर्स अपनी क्वांटिटी बेचने की कोशिश करेंगे, बायर्स उनको उतना खरीद सकते हैं और एक सपोर्ट का प्रोवाइड, सपोर्ट प्रोवाइड कर सकते हैं, और सेलर्स को वो जो लेवल है, जो TRADING LEVEL है, जो सपोर्ट पॉइंट है, उसको तोड़ने से रोक सकते हैं। और जो Resistance होता है वो चार्ट, चार्ट में, एक प्राइस एक्शन चार्ट में वो पॉइंट होता है इंडेक्स ऑफ स्टॉक के जहाँ पे सेलर्स की जो क्वांटिटी होती है वो ज़्यादा होती है बायर्स से। सेलर्स क्या होते हैं, जो बेचते हैं। और एक इंडेक्स और stock chart में, stock market में सेलर्स का काम क्या होता है, बेच के जो उन पास क्वांटिटी होती है मार्केट को शॉर्ट करना, जो कि है डाउन मूव क्रिएट करना, बेच के उसकी क्वांटिटी हटाना मार्केट से। जब क्वांटिटी मार्केट से हटेगी तो जो वहाँ पे अवेलेबल बायर्स रहेंगे उनको ख़रीदने में कमी आएगी। उससे क्या होगा, जो एक प्राइस एक्शन रहेगा वो डाउन मूव क्रिएट करता है। तो सेलर्स का जो मेन काम रहता है वो होता है शॉर्ट करना, मार्केट को डाउन करना अपनी जो उन्होंने जिस प्राइस पे उन्होंने ख़रीदा है उससे। और इसीलिए जहाँ जिस पॉइंट पे सेलर ज़्यादा होते हैं उसे हम Resistance कहते हैं, क्योंकि अगर बायर जितना खरीदने की कोशिश करें और सेलर्स की जो क्वांटिटी है वहाँ पे ज़्यादा है, तो जितना भी बायर्स बेचते रहें वहाँ पे, वो ख़रीदते रहें, सेलर्स हमेशा वहाँ पे उसको बेचते रहेंगे। सेलर बायर्स की डिमांड से भी ज़्यादा सेलर्स वहाँ पे अपनी सेल करते रहेंगे क्वांटिटी, तो बायर्स हमेशा वहाँ पे क्या होगा, आउट हो जाएँगे अपनी खरीदने की क्षमता से, क्योंकि वहाँ पे सेलर्स हमेशा ज़्यादा रहेंगे बेचने के लिए। इससे क्या होगा कि मार्केट उस पॉइंट के ना कभी ऊपर नहीं जा पाएगा। तो ये क्या कर रहा है, एक Resistance का काम कर रहा है। और इसी जो हम जो वही TRADING LEVEL जो ये काम करता है उसको हम Resistance बोलते हैं। तो हमने ये जाना कि TRADING LEVEL दो होते हैं, एक, एक होता है सपोर्ट, एक होता है Resistance. जो Resistance होता है वो सेलर का लेवल होता है, वहाँ पे वो सेलिंग पॉइंट होता है, और जो सपोर्ट होता है वो बायर्स का लेवल होता है, वो, वो बाइंग पॉइंट होता है। Resistance की हम नीचे Resistance हम बेचते हैं और जो हम लोग का सपोर्ट होता है वहाँ पे हम खरीदते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं और इन डेप्थ में एनालिसिस कि कैसे हमको ड्रॉ करना है, कैसे समझना है, क्या देखना है।
इसलिए हम चार्ट पर चले जाते हैं। तो मेरे सामने खुला हुआ है निफ्टी फिफ्टी का इंडेक्स चार्ट, जो कि इंडेक्स का है। स्टॉक की भी बात करेंगे बाद में। तो सबसे पहले जाते हैं मार्केट स्ट्रक्चर में नॉर्मली कैसे होता है। एक मार्केट स्ट्रक्चर हमेशा एक किसी डायरेक्शन में होता है, या तो वो अप जाएगा या फिर वो डाउन जाएगा, और बहुत सारी कंडीशंस में वो मार्केट रेंज बाउंड भी रहेगा। तो जब मार्केट अगर मान लीजिए अप जा रहा है, तो जिन पॉइंट से अगर उसने, जैसे कि इस पॉइंट से, इस पॉइंट से, ये आप देखिए मार्केट वापस रिवर्सल ले रहा है, मतलब वहाँ से वापस आ जा रहा है। इसका मतलब कि जो ये पॉइंट है मार्केट का, यह प्राइस सेक्शन जो बना रखा है, यहाँ पे जो सेलर्स की क्वांटिटी है वो बायर से ज़्यादा है, तभी वो वहाँ से उनको रिजेक्शन मिल रहा है। तो ये आपका एक ट्रेडिंग लेवल हो जाता है। वैसे ही जब नेक्स्ट टाइम वो वहाँ जाता है और अगर जब यहाँ आप इसको तोड़ता है, इसका मतलब होता है कि जो अब बायर्स की जो क्वांटिटी है वो सेलर से ज़्यादा हो चुकी है और वो उनको तोड़ दिए हैं, उनको जितनी भी सेलर क्वांटिटी बेच रहे हैं बायर्स ज़्यादा खरीद ले रहे हैं, उनकी डिमांड बढ़ चुकी है, तो तोड़ के आगे निकल जाता है। जो नेक्स्ट टाइम फिर से जहाँ से रिवर्सल लेता है वो जिस पॉइंट से, वो हमारा फिर से एक रेजिस्टेंस का पॉइंट बन जाता है। तो जिन पॉइंटों से इनको रेड में मार्क कर देते हैं क्लियर अंडरस्टैंडिंग के लिए, जो रेजिस्टेंस के पॉइंट है उनको हमको हमने रेड में मार्क कर रखा है। जिन पॉइंट से मार्केट वापस रिवर्सल ले लेता है और प्राइस एक्शन के थ्रू, जैसे कि ये ये वो रेजिस्टेंस के पॉइंट होते हैं और वही हमारे रेजिस्टेंस वाले ट्रेडिंग लेवल्स होते हैं अपर साइड में हमेशा। सिंपली जिन पॉइंट से मार्केट सपोर्ट ले लेता है, जैसे कि यहाँ आया, यहाँ से सपोर्ट लेके ऊपर चला गया, सिंपली यहाँ आके यहाँ से भी सपोर्ट लेके ऊपर चला गया, इसको ड्रॉ कर लेते हैं सही से, मार्क कर लेते हैं इसको हॉरिजॉन्टल लाइन से, इनको हम ड्रॉ कर लेते हैं ग्रीन से, because they are providing support, they are doing better for the market. Okay, तो देखिए आप कि देखिए जहाँ से इन्होंने सपोर्ट प्रोवाइड किया, जहाँ से इन्होंने बाउंस ले लिया, यहाँ पे यहाँ पे हमारे बायर्स ज़्यादा सेलर्स से, इससे क्या हुआ, बायर्स हमारे सेलर्स की जो जो सेलिंग क्वांटिटी है उसे बायर्स कंज्यूम कर रहे हैं और ऊपर भेज दे रहे हैं। तो यहाँ पे हमारे जो पॉइंट्स प्राइस सेक्शन में चार्ट में बाउंस ले दे रहा है उस लाइन से, वो हमारे हो जाते हैं सपोर्ट ट्रेडिंग लेवल्स। तो हमने दो चीज़ सीख ली, जहाँ से अगर मार्केट रिवर्सल ले रहा है अप साइड से डाउन साइड आ जा रहा है, वो हमारे रेजिस्टेंस के पॉइंट्स होते हैं, और जहाँ से मार्केट हमारा बाउंस लेके डाउन से ऊपर चला जा रहा है वापस, वो हमारे होते हैं सपोर्ट के ट्रेडिंग लेवल्स। तो ऐसे आप मार्क सकते हो कि जहाँ जहाँ से ऊपर नीचे, ऊपर से नीचे जा रहा है, जिस पॉइंट से वो आपका रेजिस्टेंस का पॉइंट, रेजिस्टेंस का ट्रेडिंग लेवल हो जाता है, जैसे ये ये, और जहाँ से आपको नीचे से सपोर्ट ले दे रहा है, सपोर्ट लेके बाउंस बैक कर दे रहा है, वो आपके सपोर्ट के ट्रेडिंग लेवल्स हो जाते हैं, जैसे कि ये ये। आप ध्यान दीजिएगा एक और चीज़ कि जब भी तोड़ता है कोई भी Resistance का लेवल तो जो Resistance का लेवल होता है वो नेक्स्ट टाइम में सपोर्ट का लेवल बन जाता है। जो हमारे यहाँ पे रेजिस्ट सेलर्स होते हैं वो हमारे बायर्स बन जाते हैं, वो उसको जो हमारा लेवल होता है Resistance का उसको तोड़ने वापस नहीं देते, वो सपोर्ट का ऐड कर देते हैं। तो देखिए यहाँ से पहले Resistance काम किया, बाउंस बैक लेके सपोर्ट ट्रेडिंग लेवल था, यहाँ से गया तोड़ दिया, Resistance ऊपर लिया, लेवल ने वापस आया, तो यहाँ पर देखिए वापस वो अब वो जो लेवल Resistance था लास्ट टाइम वो हमारा सपोर्ट बन चुका है, वहाँ से उसने फिर से बाउंस बैक ले लिया। तो ये एक ओवरव्यू है, ये सिंपल अंडरस्टैंडिंग है कि कैसे आप ये Resistance और Support levels को अंडरस्टैंड कर सकते हैं। सिंपली डाउन अगर ट्रेंड जा रहा है मार्केट का, उसमें भी यही चीज़ है कि जब डाउन जाएगा तो जिस पॉइंट से मार्केट वो ऊपर से रिवर्स ले लेता है वो हमारा हो जाता है Resistance, और जो पॉइंट से हमारा नीचे से ले लेता है वो होता है हमारा सपोर्ट। तो हम ऊपर वाले को मार्क कर देते हैं वापस रेड से। डाउन ट्रेंड और अप ट्रेंड में इसमें कोई डिफरेंस नहीं है कि अगर जिस पॉइंट से रिवर्सल ले लेगा ऊपर से, ऊपर ही ऊपर प्राइस सेक्शन से, अपर प्राइस से, तो वो हमारा Resistance पॉइंट होता है, और जहाँ से नीचे से हमारा सपोर्ट लेके रिबाउंस बैक करे ऊपर की तरफ, वो हमारा सपोर्ट का पॉइंट होता है। तो जो आपने जो चीज़ सीखी है सबसे बेसिक है कि सपोर्ट और Resistance को आइडेंटिफाई कैसे करना है और उसके अकॉर्डिंगली हम TRADING LEVELS कैसे ड्रॉ करने हैं। पर जितना हमने सिंपली यहाँ पर ड्रॉ कर दिया, मार्केट हमेशा इतना सिंपल नहीं होता है, क्योंकि अगर इतना सिंपल होता तो अभी हम सब कोई अमीर होते, बहुत कमा रहे होते, पर ऐसा नहीं होता है। ये तो सिर्फ ओवरव्यू था, हमको ये सिर्फ सिंपली ऐसे हमको कंफर्मेशन के साथ देखना पड़ता है इन चीज़ों को। चलिए अब लाइव TRADING के एग्जांपल ले लेते हैं। निफ्टी इंडेक्स का चार्ट खोल लेते हैं ऊपर साइड में। देखिए ये है तेरह अप्रैल का चार्ट है, तेरह अप्रैल का निफ्टी फिफ्टी का चार्ट है। इसमें देखिए वही हमने पहले से ही मार्क कर रखे थे, तो हम लोग फिर से स्टार्ट कर देते सीखने के लिए, सब डिलीट मार देते हैं, सारे जितने भी इंडिकेशंस थे सब डिलीट मार दिए हमने। Support and Resistance, एक चीज़ और बता दूँ आपको, दो तरह के होते हैं। एक होते हैं डायनामिक, इसको हम लोग ऐड कर लेते हैं यहाँ पे, हमारे दो होते हैं, एक होता है डायनामिक, सॉरी डायनामिक एंड होता है static, static support and resistance. तो हमारे दो तरह के Support Resistance होते हैं, डायनामिक एंड स्टैटिक। डायनामिक और स्टैटिक हम आइडेंटिफाई कैसे करते हैं, अब हम बताएँगे अभी आगे आपको। तो देखिए अभी हमने क्या सीखा, जिस पॉइंट से मार्केट रिवर्स ले ले अपसाइड प्राइस एक्शन से, वो हमारा Resistance होता है और वहाँ पे हम एक ट्रेडिंग लेवल, आपका Resistance का ट्रेडिंग लेवल होता है।
तो ये इस एरिया में आप देख रहे हो, इस एरिया में यहाँ से support resistance support resistance काम कर रहा है। पर ये देख लीजिए इतना सिंपल नहीं है, यहाँ पे आप कहाँ से ड्रॉ करोगे आप? आप जो विक बन रही है, परछाई पतली सी वहाँ ड्रॉ करोगे कि आप जो ये बॉडी बन रही है वहाँ पे ड्रॉ करोगे? आपको कहाँ से ड्रॉ करना है? आपको हमेशा ड्रॉ करना है विक से। आप बॉडी से ड्रॉ कर सकते हो, पर जब आप विक से ड्रॉ करते हो, विक से मतलब जो पतली सी डंडी है, तो आपको एक रिस्क मार्जिन, एक सेफ्टी मार्जिन मिल जाता है कभी भी कि आप अगर प्राइस एक्शन यहाँ पे आया तो हो सकता है वो बॉडीज़ के ऊपर निकल जाए पर विक से रिवर्स हो जाए। तो जब विक जब लेते हो तो एक आपको एक सेफ्टी मार्जिन, आपको एक रिस्क मार्जिन में एक आपको अच्छा पॉइंट मिलता है आपको आपको trading के टाइम पे। तो हमने यहाँ पे ड्रॉ कर लिया, देख लीजिए जहाँ से रिवर्सल लिया इसने इस हायर पॉइंट से, वो हमारा हो गया Resistance का। यहाँ पे हमारे सेलर्स ज़्यादा हैं। सिंपली जहाँ पे हमारे नीचे सपोर्ट ले लेता है प्राइस सेक्शन, जहाँ से हमारा बाउंस बैक करता है वो हमारा हो जाता है एक सपोर्ट पॉइंट। सिंपली हम वही करेंगे, यहाँ पे जाएंगे, जो विक बनती है लोवेस्ट हम वहाँ पे ड्रॉ करेंगे और उसको हम मार्क कर लेंगे ग्रीन से फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग की support resistance differentiate करने के लिए करेंटली। जो रेड था वो हमारा हो गया Resistance और जो ये हो गया हमारा हो गया सपोर्ट ग्रीन। ऐसी और भी हम लोग levels, trading levels मार्क कर देते हैं support resistance वाले, जहाँ जहाँ से ये लोग सब Resistance ले जा रहा है वो हमारे हो गए Resistance के। जितने भी हमारे Resistance के बन जाए हम सब मार्क कर लेंगे। ओके, अब सपोर्ट भी मार्क कर लेते हैं हम लोग, इनको हम मार्क कर लेंगे ग्रीन से। ओके, अब देखिए हम पहले सिर्फ एक दिन के टाइम, फाइव मिनट्स का टाइम फ्रेम है, एक दिन में, एक दिन का ये पूरा चार्ट है, इसमें दो दिन का, सॉरी ट्वेल्व एंड थर्टीन का है, ट्वेल्व या थर्टीन अप्रैल दो हज़ार बाईस का। इसमें हम देख लेंगे, थोड़ा आइडेंटिफाई कर लेंगे कि कैसे प्राइस एक्शन trading levels काम कर रहे हैं हमारे। देखिए बारह तारीख को खुला, सेवनटीन फाइव नाइन्टी फाइव के अराउंड खुला मार्केट, और यहाँ से इसने, यहाँ पे सेलर ज़्यादा थे प्राइस एक्शन के अकॉर्डिंग, यहाँ से इसने क्या लिया, रिवर रिजेक्शन लिया, रिजेक्शन क्योंकि यहाँ पर Resistance प्रोवाइड किया इसने, हमने यहाँ मार्क कर दिया Resistance क्योंकि इसके ऊपर ही तोड़ नहीं पाया, यहाँ से डाउन मूव इसने किया। और डाउन मूव कहाँ से कहाँ तक आता गया, आया ये अराउंड सेवनटीन फोर सेवेंटी फाइव तक आया, जहाँ पे इसने एक प्राइस एक्शन बनाया, जो कैंडल थी, कैंडल का जो अपर एरिया था ये मतलब हमारी सपोर्टिंग कैंडल थी, क्योंकि ये इसको नहीं तोड़ पाई हमारे नीचे वाले डाउन मूव जो Resistance था उसको। तो और नीचे क्लियर कर लेते हैं तो सही रहेगा। ओके, यहाँ से सपोर्ट प्रोवाइड किया, सपोर्ट गई कहाँ तक, नेक्स्ट जो हमारा Resistance है देख लिए सेवनटीन फाइव थर्टी टू का जो Resistance था बिल्कुल वहीं तक गई। वहाँ से उसने फिर से सेलर ज़्यादा थे, रिजेक्शन लेके डाउन आई, डाउन डाउन कहाँ तक आई इस बार, इस बार ये आई कहाँ तक, सेवनटीन फोर फोर्टी वन तक आई।
यहाँ से इसने फिर से सपोर्ट लिया, सपोर्ट ले कहाँ तक गई, इस बार इसने जो हमारा ट्रेडिंग लेवल था, Resistance लेवल था 17532 का, इसको तोड़ दिया। और अब पर अब की बार Resistance कहाँ ले लिया इसने, वापस जो हमारा प्रीवियस जो हाई था डे का, वहीं से उसने बिल्कुल एग्जैक्टली वहीं से Resistance लिया और डाउन मूव आया। और कहाँ तक आया, जो हमारा पीछे का उसी दिन में जहाँ से इसने प्राइस एक्शन बनाया था Resistance का। एक बात ध्यान की होती है, कभी कभी ना एग्जैक्टली पॉइंट Resistance के नहीं बनते। यहाँ पर जैसे डे हाई और डे लो का आप डे हाई में आपको Resistance मिल गया, आपने ड्रॉ कर लिया, पर कभी कभी ना एग्जैक्टली levels नहीं मिलते। आपको क्या करना पड़ता है, जब पास पास के हो जाते हैं मामला तो आप एक बॉक्स Resistance और सपोर्टिंग बॉक्स जो होता है ना उसे ड्रॉ कर लीजिए, और उसके जब ऊपर और नीचे जब आप अपना ट्रेडिंग लेवल मानिए, उसके बीच में आप ट्रेडिंग मत करिए, उसके ऊपर या उसके नीचे तोड़ने पर ही आप ट्रेडिंग लेवल ट्रेडिंग मानिए। और वो कैसे ड्रॉ करोगे आप, उस जो भी कैंडल के अराउंड आप ड्रॉ कर रहे हो उसका हायर विक और उसके करस्पॉन्डिंग आसपास का जो लोअर विक बन रहा है, जैसे कि इधर ये देखिए ग्रीन वाला, इधर से लेके ऊपर से लेके इस नीचे तक, इतने लेवल्स को आप मान लीजिएगा। नो ट्रेडिंग जोन, इसके ऊपर नीचे आप जब टूटे तभी उस ट्रेडिंग लेवल के अकॉर्डिंग आपको अपना ट्रेड लेना है। और देखिए इतने में ही ये यहाँ से मिट गया। अगर आप इसको मार्क कर दिए होते तो आपको थोड़ा सपोर्ट मिलता है यहाँ पे ट्रेड लेने में या फिर ट्रेड ना लेने में, अपने कैपिटल को सेव करने में। तो ऐसा रहा। तो जब हम अभी ड्रॉ कर रहे हैं, ये स्टैटिक, हम इनको छेड़छाड़, हम हम लाइन ड्रॉ कर लिए, हमको छेड़ नहीं रहे हैं, ये हमारे होते हैं स्टैटिक। ये जो हमने एक बार ड्रॉ कर दिया तो ये मेंटेन वही रहेंगे, ये चेंज नहीं होंगे। ये हमारे होते हैं static dynamic, sorry static support and resistance के लिए जो levels होते हैं वो होते हैं हमारे। ये देख लीजिए, सपोर्ट यहाँ से ले लिया, यहाँ सपोर्ट ले लिया। जो ये रीजन होता है, यहाँ पे यहाँ पे इसने सपोर्ट लिया है, सो यहाँ पे, और जो हमारे ऊपर थे यहाँ पे इसने Resistance ले लिया है। देखिए एक बात और आपको ध्यान देनी है कि जब भी कोई दिन का डे हाई और डे लो बनता है, वो एक ऑटोमेटिकली वहाँ पे बायर्स और सेलर्स की जो क्वांटिटी होती है वहाँ पे अकोमुलेट हो जाती है, वहाँ पे इकट्ठा हो जाती है, तो वो एक अच्छा सा हैवियर सपोर्ट और हैवी Resistance का काम करता है। तो डे का जो हाई होता है, जो डे का लो होता है ना, वहाँ पे हैवी सपोर्ट और Resistance आपको मेजोरिटी टाइम में मिलेगा। तो उसके अकॉर्डिंगली आप एक वहाँ पे हाई जो बनेगा वहाँ पे Resistance और जो लो बनेगा वहाँ पे आप सपोर्ट ट्रेडिंग लेवल ड्रॉ कर सकते हो। और कभी कभी जब आपका सपोर्ट जैसे यहाँ बना, नेक्स्ट टाइम जो डे का लो था उसको तोड़ दिया पर बहुत ज़्यादा दूर नहीं बना, उसके नीचे बन गया, इस इसमें सिंपली आप वही कर सकते हो, आप एक आप एक support and resistance का जो बॉक्स होता है उसको ड्रॉ कर सकते हो और वहाँ पे आप ट्रेड मत लीजिए, क्योंकि इसके बीच में बहुत ही ज़्यादा तनातनी हो जाती है। जो पास पास के ट्रेडिंग levels होते हैं, आपको ट्रेडिंग कहाँ करनी है, जो वाइडर थोड़े बड़े चौड़े चौड़े ट्रेडिंग levels होते हैं उनके बीच में ट्रेडिंग करनी है, तोड़नी और जोड़नी या फिर रिवर्सल या फिर बाउंस बैक होने पर। सिंपली आप फोर्टीन अप्रैल को देखोगे, जो हमारा यहाँ पे आप देखोगे, जो प्रीवियसली ग्यारह तारीख का जो, जो हमारा डे लो बना था, वहीं पे आके उस, वहीं से उसने रिवर्स खुला ये तेरह अप्रैल को प्रीवियस डे के हाई से खुला, वहाँ से उसने सपोर्ट लिया। बताया था ना, जब आपका Resistance टूटता है तो वो सपोर्ट बन जाता है, तो वही हुआ, सपोर्ट बना। और जब नेक्स्ट टाइम ऊपर गया, ऊपर जो TRADING लेवल था सेवनटीन सिक्स सिक्स फोर का, वो आप वहाँ से उसने Resistance लिया, Resistance लेके तोड़ता गया, तोड़ता गया, कहाँ तक आया, जो हमारा अगला TRADING लेवल था सेवनटीन फिफ्टीन थर्टी टू का, seven seven five three to का, वहाँ से इसने थोड़ा अक्यूमुलेशन किया, अक्यूमुलेशन किया, पर सेलर्स क्वान्टिटी ज़्यादा हो गई थी, यहाँ से उसने तोड़ दिया। ब्रेक करने पे वापस इसने कोशिश की कि वापस रिवर्सल ले, बाउंस बैक ले, पर नहीं ले पाया, क्योंकि अगर जैसे ही जब Resistance टूटता है तो सपोर्ट बनता है, वैसे ही अगर सपोर्ट टूटता है तो Resistance बन जाता है। सपोर्ट टूटा, यहाँ पे फिर से Resistance बन गया, इस एरिया में Resistance बन गया, वहाँ से उसने वापस Resistance वाला काम किया, जो कि होता है वापस रिवर्स वहाँ से तोड़ के आगे नीचे गिरा देना। नीचे गिराया, कहाँ तक गिराया, जो हमारा प्रीवियस हम लोगों ने बना रखा था सपोर्ट सेवनटीन फोर सिक्सटी टू का, वहाँ से सपोर्ट लिया और इसने अपना यहाँ पे तनातनी की सपोर्ट बायर्स एंड सेलर्स के बीच में, पर देख लिया तनातनी की, फिर भी यहाँ तक आराम से अपना नेक्स्ट TRADING लेवल तक का पहुँच ही गया। और एंड में वापस वहाँ से इसने बाउंस रिवर्सल लेकर डाउन में फिर से आया और सेवनटीन फोर सिक्सटी टू तक का इसने मूव दे दिया। तो अगर आप ध्यान दीजिए तो काफ़ी ईजी, काफ़ी सिंपल होता है। अगर आप TRADING levels ड्रॉ कर लें, आपको ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है, आपको सिंपली जो आप जहाँ पे हाई है बनता है, जहाँ पे लो बनता है, स्विंग लो और स्विंग हाई, वहाँ पे आपको, आपको सपोर्ट और Resistance के लेवल ड्रॉ कर देने हैं और उसके अकॉर्डिंगली ट्रेड लेना है। आपका ट्रेड नहीं बन रहा है तो आपको ट्रेड नहीं लेना है, आपको फेयर ऑफ बोलते ना फोमो कि आप छूट जाओगे, ऐसा नहीं करना है। आपको ना कैपिटल सेव करना है, क्योंकि आपके पास कैपिटल जब रहेगा तभी आप ट्रेड ले पाओगे। और जब कैपिटल ही नहीं होगा तो आपको जितनी भी अपॉर्चुनिटीज़ फ्यूचर में आएंगी आप क्या ट्रेड लोगे, आपके जब कैपिटल ही नहीं होगा तो। तो आपको अपने कैपिटल को प्रायोरिटी में सेव करना है। TRADING तो अपॉर्चुनिटीज़ तो आती रहेंगी, जितनी ज़्यादा TRADING अपॉर्चुनिटीज़ आप देखोगे, अपना एनालाइज करोगे, आपका प्रैक्टिस से उतनी अच्छी आपकी next time probability of winning बढ़ जाएगी। और पीछे चलते हैं, देखिए देखिए आप जो थर्टीन अप्रैल को जहाँ से इसने रिजेक्शन लिया था, क्यों लिया, क्योंकि उसकी आप देखोगे तो ग्यारह अप्रैल को वहीं से उसने सपोर्ट पॉइंट बने, और सपोर्ट पॉइंट देखिए तीन बार इसने यहाँ पे सपोर्ट लिया, जो इंडिकेट करता है कि यहाँ पे काफ़ी अच्छा सपोर्ट था, जो हर बार तीन थ्री टाइम्स इसने ये ले लिया, मतलब कि सपोर्ट दे दिया यहाँ से, सेलर्स को हावी नहीं होने दिया। ये हमारा स्टैटिक, अभी हम जो बात कर रही है हमारे स्टैटिक वो हैं, स्टैटिक support and resistance की बात चल रही है यहाँ पे, जो TRADING levels होते हैं स्टैटिक TRADING levels की बात चल रही है यहाँ पे। ओके, तो ये हमारी होगी स्टैटिक TRADING levels. और इसमें भी हम लोग वही करते हैं, ड्रॉ कर लेते हैं अपने TRADING levels. अब देखिए हमने कहाँ ड्रॉ करें, पहला जो हाई बनाया अपना डे का, उधर हो जाएगा अपना Resistance, लाइन ड्रॉ कर देते हैं। फिर से एक और हम लोग को Resistance दिख रहा है इधर इस जगह पे। सिमिलरली हमको सपोर्ट कहाँ दिख रहा है, जो हमारा डे का लो था। अब जो हमने जो हमने ये रेड ड्रॉ लाइन ड्रॉ कर रखी है, ये पहले की लाइन है, बाद में ये हमारे Resistance बनती है। उससे पहले हमारे लिए सपोर्ट थी, तो ग्यारह तारीख के दिन ये हमारे लिए सपोर्ट थी, तो हमको सपोर्ट ही देखेंगे, सपोर्ट के रूप में देखेंगे।
अब देखिए मार्केट खुला अराउंड जब खुला था ये ग्यारह तारीख को तो खुला था ये सत्रह हज़ार सात सौ के आसपास, सात सौ चालीस के आसपास, और इसने रिजेक्शन लिया। रिजेक्शन इसने कहाँ लिया? अगर आपने दस तारीख को अपना ट्रेडिंग लेवल्स ड्रॉ किए होते तो आपको ये ट्रेडिंग लेवल निकलता Resistance का, जहाँ से इसने बाउंस लिया था, आप यहाँ पर ड्रॉ कर चुके होते ट्रेडिंग लेवल अपना Resistance का। और देखिए इसने जब खुला तो इसने एग्जैक्टली वहीं से रिजेक्शन लिया अराउंड, और गिरते गिरते जब कहाँ आया, तोड़ते तोड़ते जो हमारा सपोर्ट था सत्रह हज़ार छः सौ का, देख लीजिए यहाँ पे काफ़ी उथल पुथल है। तो इसलिए अगर नॉर्मली मैं होता ना तो यहाँ पे नो ट्रेडिंग जोन बना देता ऐसे उथल पुथल में, क्योंकि यहाँ पे एक रेंज बाउंड मूवमेंट हुई है, तो इनमें ट्रेडिंग ना करे तो सही रहेगा। ओके चलिए, ये सपोर्ट बनाया इसने कहाँ तक, तो ओके हाँ, इसने सपोर्ट बनाया seventeen thousand six forty four का। काफ़ी वोलेटिलिटी थी उस दिन, लंबी लंबी वीक बन गई। यहाँ से सपोर्ट लेके कहाँ तक गया, जो हमारा Resistance था जो हमने ड्रॉ किया था उस Resistance तक गया, वहाँ से फिर से इसने रिवर्सल लिया, वापस सपोर्ट तक आए, सपोर्ट से फिर से इसने मूव प्ले किया, ऊपर तक गया, वापस यहाँ से क्या हुआ, Resistance लिया, नीचे तक आया। अब पर इस बार इसने थोड़ा प्राइस एक्शन के अकॉर्डिंग थोड़ा इसमें अब हर टाइम ना, हर वक्त same seller same buyers quantity हर जगह सेम नहीं रहती है। टाइम के अकॉर्डिंगली वो भी अपनी पोजीशन करते हुए इंसान ही होते हैं, बैठते जो यहाँ पे ट्रेडिंग कर रहे हैं, जो सेलर्स जो बायर है वो इंसान ही है, तो वो भी अपनी पोजीशन चेंज करते रहते हैं जहाँ उनको लगता है कि यहाँ पे मूव बनने वाला है, उसके अकॉर्डिंगली उनको भी प्रॉफिट चाहिए होता है। सिर्फ हम लोग यहाँ पे बैठ के रिटेलर्स जो ट्रेडर्स है वो नहीं है, बड़े बड़े ट्रेडर्स हैं जो अपनी पोजीशन मॉडिफाई करते रहते हैं एज़ पर जो भी उनको लगता है कि जहाँ मार्केट जाएगा। तो उन्होंने चेंज कर दी पोजीशन, यहाँ पे हमको एक मूव मिला, जो मूव मिला वो वॉल्यूम के साथ था, तोड़ता तोड़ता गया अपर लेवल तक सेवनटीन सेवेंटी नाइन के, और फिर वहाँ से जिसको रिजेक्शन मिला, रिजेक्शन आया, रिजेक्शन आया थर्टीन ग्यारह तारीख की बात है, और वही उसी के अकॉर्डिंग प्राइस के अकॉर्डिंग। चलिए मान लीजिए अब चलिए आपने इतना तो आपने ना आपने कभी भी ट्रेडिंग लेवल ड्रॉ करिएगा तो ये मैं खुद मानता हूँ, मैं कितना भी ट्रेडिंग कर लूँ हमेशा हंड्रेड परसेंट तो मैं श्योर नहीं हो सकता, क्योंकि अगर किसी को हंड्रेड परसेंट श्योर हो तो या तो वो गॉड है, और आप जानते हो कोई जिसके जो हंड्रेड परसेंट श्योर बोले कि यार मैं ट्रेडिंग लेवल ड्रॉ कर लूँगा, ट्रेडिंग Resistance सपोर्ट जो मैं बता रहा हूँ एग्जैक्टली वहीं से सपोर्ट लेगा, वहीं से हंड्रेड परसेंट टाइम हर बार लेगा, तो आप मुझे उसका नंबर दे दीजिएगा, मैं खुद ट्रेडिंग छोड़ के हमेशा उसी को फॉलो कर दूँगा। पर ऐसा नहीं होता है, इंसान होते हैं, साइकोलॉजी इफेक्ट करती है इंसानों पे। हंड्रेड परसेंट आप हमेशा नहीं हो सकते, आपका हमेशा एम क्या होना चाहिए, हंड्रेड परसेंट तो नहीं, पर मेजॉरिटी ऑफ टाइम आपका जो ट्रेडिंग लेवल है, आप जो ड्रॉ करोगे वो सही होना चाहिए, और जब सब सही होता है तो आपका जो प्रॉफिट हो वो ज़्यादा होना चाहिए, और जब आपका जो लॉस होता है वो कम होना चाहिए। आपका हमेशा एम ये होना चाहिए। मेजॉरिटी ऑफ ट्रेड्स आपकी विनिंग होनी चाहिए। जो प्रोबेबिलिटी ऑफ ऑड्स होती है, प्रोबेबिलिटी ऑफ विनिंग होती है, ऑड्स ऑफ विनिंग, वो आपकी ज़्यादा होनी चाहिए, और जो प्रोबेबिलिटी ऑफ लॉसेज होती है, ऑड्स ऑफ लॉसेज, वो आपकी कम होनी चाहिए। ये मेरा पी थ्री रूल है, इसके बारे में आप चैनल पे और जान सकते हो। साइकोलॉजी जो हमारे रूल है ये साइकोलॉजी के।
हमेशा TRADING LEVELS काम नहीं करेंगे, हमेशा नहीं करेंगे, मैं खुद बोलता हूँ, आप वीडियो देख रहे हो, मैं अभी बोल देता हूँ TRADING LEVELS हमेशा काम नहीं करेंगे, पर मेजॉरिटी ऑफ टाइम काम करेंगे। आपको ऐसी चीज़ चाहिए जो हर बार काम नहीं करती, आपको मिलेगी भी नहीं। आपको ऐसी चीज़ चाहिए जो ज़्यादातर टाइम कम करे, जब जब काम करे तो आपको अच्छा खासा प्रॉफिट हो, जब ना काम करे तो आपको अपना स्ट्रिक्ट एसएल लेना है, स्टॉप लॉस लेना है और हिट करवाना है और निकल जाना है आपको ट्रेड आगे फिर, और अगला जो TRADING LEVEL के हिसाब से जो ट्रेड बनेगा तब लेना है। अब चलिए, आपने TRADING LEVEL तो ड्रॉ करना सीख लिया कि जहाँ से कहाँ से कहाँ से आपको ड्रॉ करना है, high wick, high wick, high wick और लो विक जो भी आपका बनेगा, स्विंग हो लो स्विंग हाई पे। पर अब ट्रेड कैसे लेनी है, आपने TRADING LEVEL तो ड्रॉ कर लिए, सबको ड्रॉ कर लिया, कौन सा मुश्किल है। आप यहाँ पे यहाँ से रिवर्सल लिया आपने, यहाँ पे रिवर्सल लिया आपने, आपने यहाँ से ड्रॉ कर लिया, यहाँ से सपोर्ट लिया आपने, ड्रॉ कर लिया। आप ट्रेड, आपको यहाँ से ट्रेड कैसे लेना है, आपको आइडेंटिफाई कैसे करना है कि जो हमने TRADING LEVEL ड्रॉ किए हैं वो सही TRADING LEVEL है, ये फेक TRADING LEVELS नहीं है। यहाँ से ब्रेकआउट मिलेगा तो सही ब्रेकआउट होगा, सही रिवर्सल होगा, फेक नहीं होगा। उसके लिए आपको जाना पड़ेगा ऑप्शन चेन पे। आपको हल्का फुल्का ऑप्शन एनालिसिस, ऑप्शन चेन अभी सिखा देता हूँ जो आपको TRADING LEVELS के लिए हेल्प करेगा। तो यह देख लिया हमने ना निफ्टी का खोल लिया है, निफ्टी का हम चलते हैं जो भी करंटली जो TRADING LEVELS का अकाउंट ट्रेड कर रहा है। देखिए यहाँ पे निफ्टी में हर hundred hundred level hundred hundred पे जो होता है, जैसे five hundred, five fifty, fifty, seventeen thousand six hundred, seventeen thousand four fifty, एक साइकोलॉजिकल होता है कि यहाँ पे support और resistance काम होता है। जितने आपको दिख रहे हैं ना, ये आप ऑटोमेटिकली मान लीजिए कि ये support resistance है, जिसके ऊपर सपोर्ट है और resistance, और इसके नीचे जो होंगे, जो उस लेवल के डाउन में होंगे वो सपोर्ट बन जाएँगे ऑटोमेटिकली फिफ्टी फिफ्टी पॉइंट्स पे। अब कितने ज़्यादा मात्रा में कितने हैवी support resistance होंगे वो डिसाइड कौन करेगा, हमारा यहाँ पे जितने भी ऑप्शन इंटरेस्ट बना हुआ है। जो ऊपर साइड होते हैं, हमने बात की, वो resistance होते हैं, वो हमारे सेलर्स होते हैं। सेलर्स को हम लोग राइटर्स भी बोलते हैं, और जो ऊपर होते हैं उनको हम लोग कॉल राइटर्स बोलते हैं। अभी हमको ब्रीफ में नहीं बता रहा हूँ आपको, मैं शॉर्ट में बता रहा हूँ, पर वो जो इतना, इतना भी शॉर्ट में नहीं बोलूँगा कि आपको समझ में ना आए, आप उसको इंप्लीमेंट ना कर पाओ। ओके, और जो नीचे रहते हैं हमारे सपोर्ट साइड में रहते हैं, वो हमारे पुट सब राइटर्स होते हैं, जो सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं, और जो ऊपर रहते हैं वो हमारे होते हैं कॉल राइटर्स। ओके, वो हमारे होते हैं कॉल राइटर्स, और जो नीचे होते हैं वो होते हैं हमारे सपोर्ट राइटर, पुट राइटर्स। तो अपर साइड में हमारे होंगे कॉल राइटर्स और लोअर साइड में हमारे होंगे पुट राइटर्स। तो आपको देखना है अगर कितना ऊपर सपोर्ट है और ऊपर, ऊपर कितना resistance है, तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे कितना ऊपर वाली जो हमारे levels हैं उन पे कितने, कितना इंटरेस्ट बना हुआ है, कितना कॉल राइटर्स ने अपनी पोजीशन बना रखी है। क्योंकि जितने ज़्यादा जितने ज़्यादा कॉल राइटर्स होंगे मतलब उतने ज़्यादा आपके सेलर्स हैं, उतना अच्छा resistance मिलेगा।
तो जैसे उसके हिसाब से आप अपने यहाँ पे देख सकते हो कैसा लेवल आपका बन रहा है यहाँ पे। अगर जिस लेवल पे ज़्यादा आपका ओपन इंटरेस्ट है, जैसे यहाँ पे one lakh eighty two thousand है तो आप ये देख सकते हो कि यहाँ कॉल राइटिंग कॉल राइटर्स बैठे हुए हैं one lakh around eighty two thousand आपका यहाँ पे कॉल राइटिंग हो रखी है तो बहुत हैवी Resistance है। सिंपली अगर डाउन में जाओगे तो जहाँ पे देखिए यहाँ पे एट्टी फाइव थाउज़ेंड यहाँ पे पुट राइटर्स बैठे हुए हैं सेवेंटी थाउज़ेंड फोर हंड्रेड के लेवल पे। तो सेवेंटी थाउज़ेंड फोर हंड्रेड का जो लेवल है नीचे साइड में, वो बहुत अच्छा आपका सपोर्ट प्रोवाइड करेगा, वहाँ पे हैवी पुट राइटर्स बैठे हुए हैं। तो इसके अकॉर्डिंगली अगर अगर आपने TRADING LEVELS ड्रॉ भी कर लिए तो उसको कंफर्म कर सकते हो आप कि जो मैंने TRADING LEVELS ड्रॉ कर रखे हैं, अपने support और Resistance ड्रॉ कर रखा है, वो सही है कि नहीं, वो कितने सही हैं और कितने स्ट्रॉन्ग वो सपोर्ट TRADING LEVELS हैं। आपने ड्रॉ कर लिया तो उसके अराउंड जैसे यहाँ पे सेवनटीन थाउजेंड सेवन थर्टी है तो बहुत पुराना है, तो हम करंटली जाते हैं थोड़ा अच्छे से अंडरस्टैंडिंग के लिए करंट लेवल जो है। ओके देखिए seventeen thousand five thirty two पे बन रहा है, तो सेवनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का जो लेवल है यहाँ पे one lakh eighty two thousand की कॉल राइटिंग हो रखी है। तो ये मतलब ये अच्छा खासा हैवी Resistance है हमारे लिए TRADING लेवल है। तो यहाँ से जब हमारा नीचे से प्राइसिंग जाएगा तो हम यहाँ पे ना एक अच्छी खासी रिवर्सल के लिए प्ले कर सकते हैं, क्योंकि हमको पता है कि यहाँ पे ना कॉल राइटिंग Resistance बहुत हैवी है, तो रिवर्सल के चांस ज़्यादा होंगे, अनलेस जब तक इसके अपोजिट पुट राइटर्स में भी अच्छी खासी क्वान्टिटी ना बढ़ जाए। आप यहाँ से देख सकते हो, अपडेट होता रहता है। सिमिलरली डाउन में भी आप देखिए seventeen thousand four sixty two है, तो आप नियरेस्ट फोर फिफ्टी का होगा। सेवनटीन थाउजेंड फोर फिफ्टी भी देखिए put writers eighty five thousand है compare to twenty three thousand call writers. मतलब यहाँ पे सपोर्ट भी बहुत अच्छा है, पर जितना यहाँ पे एक लाख बयासी है, यहाँ पे सिर्फ अस्सी है, तो उसके कंपेरेटिवली तो बहुत कम है। तो, तो ये जहाँ पे कॉल राइटर्स बैठे हैं ऊपर साइड में, वो आपके नीचे साइड में तोड़ सकते हैं उसको। तो ऐसे आप अपने कंफर्म कर सकते हो कि जो हमारे ऊपर जो कॉल राइटर्स हैं, अगर उनकी स्ट्रेंथ ज़्यादा है तो जो हमने TRADING लेवल ड्रॉ किया है वो काफ़ी अच्छा लेवल है, और यहाँ से वो नीचे से जाएगा तो हम रिवर्सल प्ले कर सकते हैं। सिंपली जब यहाँ पे सपोर्ट हैवी हो जाएगा, आप देख सकते हो यहाँ से कि यहाँ पे हमारे पुट राइटर्स क्वांटिटी ज़्यादा है हमारे पुट राइटर्स की, तो अच्छा सपोर्ट है यहाँ पे। जब मार्केट ऊपर से नीचे से ऊपर से आएगा यहाँ इस लेवल पे, तो हम यहाँ से भी रिवर्सल बाउंस बैक के लिए प्ले कर सकते हैं। तो ये हमारे हो गया कि हम लोग LEVELS कैसे प्ले करेंगे। अब आइडेंटिफाई, ये तो हमारे हमने बता दिया मैंने कि आपको LEVELS कैसे आइडेंटिफाई करनी है, LEVELS की स्ट्रेंथ कैसे पता करनी है, अब LEVELS और प्ले भी कैसे करना है कि जब जितना हैवी हमारे स्ट्रॉन्ग रहेगा उतना हम वहाँ से रिवर्सल प्ले कर पाएँगे। मान लीजिए यहाँ पे उतने कॉल राइटर्स नहीं होते तो हम लोग यहाँ पे वेट करते कि हम यहाँ पे वेट करते कि यहाँ पे उसको ब्रेक करने का वेट करते। अगर ब्रेक नहीं होता तो हम लोग रिवर्सल भी प्ले नहीं करते, क्योंकि हमको पता है यहाँ पे कॉल राइटर ज़्यादा नहीं है, फिर भी ये रिवर्सल यहाँ पे दे दे रहा है। तो हमारे जो हमारे प्री कंसीव हमारा नोशन था कि यहाँ पे तोड़ देना चाहिए, नहीं तोड़ा, तो हम एकदम से नए उसमें आ गए, नए मोड में आ गए कि हम जो हमने सोचा वो नहीं हो पाया। तो आपको ट्रेड नहीं लेना है, आपको एकदम से आउट ऑफ द माइंड में आके ट्रेड नहीं लेना है। आ-, आपको जो लग रहा था यहाँ पे जो आपके पास एनालिसिस ने जिससे आपने जो निकाला, अपना प्रेडिक्शन किया, उसके अकॉर्डिंग अगर गेम प्ले नहीं हुआ आपका, प्राइस एक्शन नहीं बना, तो आप प्ले मत करिए, आप छोड़ दीजिए उस ट्रेड को, आप अगले ट्रेड के लिए देखिए। हो सकता है कि वैसा कर जाए, पर आप रिस्क मत लीजिए फालतू का, ठीक है।
अपना कैपिटल सेव करिए। चलिए, हमने बात कर ली कि TRADING LEVELS ड्रॉ कैसे करने होते हैं, उन TRADING LEVELS की स्ट्रेंथ कैसे पता करनी है, TRADING LEVELS पे जब प्राइस एक्शन आएगा तो उसको प्ले कैसे करना है। अब बात करते हैं कि TRADING LEVELS के अराउंड हम आइडेंटिफाई कर, कब करेंगे जब यहाँ पे कैंडल्स बनेंगी कि ये अभी तोड़ने वाला है कि रिवर्सल मिलने वाला है। देखिए, सबसे मेरे हिसाब से और भी हो सकते हैं, पर मेरे हिसाब से सबसे अच्छा इंडिकेशन TRADING LEVELS पे होता है, अगर यहाँ पे support resistance पे आके कोई प्राइस एक्शन बन रहा है, वो है एक इनसाइड कैंडल का और है एक डोजी कैंडल का, स्टार कैंडल का। ठीक है, इनसाइड कैंडल क्या होती है? इनसाइड कैंडल वो होती है दो कैंडल्स में जो नेक्स्ट कैंडल बनेगी वो प्रीवियस कैंडल को पूरा उसके अंदर आ जाएगा। जैसे कि यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक Resistance है, हमने ड्रॉ कर रखा था TRADING LEVEL Resistance का। यहाँ पे देखिए जो प्रीवियस कैंडल थी और जो नेक्स्ट कैंडल बनी, नेक्स्ट कैंडल बनी है वो प्रीवियस कैंडल को पूरा इंगल्फ कर दे रही है, उसके अंदर आ जा रहा है। तो ये हमारे कंफर्मेशन होता है कि यहाँ से एक रिवर्सल मिल सकता है। तो आपको ये देखना है कि जो हमारे जितने भी Resistance और Support TRADING LEVELS होते हैं वहाँ पे इनसाइड कैंडल, इनसाइड कैंडल अगर बन रही है तो वहाँ से आप एक रिवर्सल प्ले कर सकते हो। पर देखिए रिवर्सल के लिए भी ना इनसाइडर कैंडल हर समय नहीं बनती, आपको प्राइस एक्शन समझना पड़ेगा जो उस Resistance पे बन रहा है उस सपोर्ट लेवल पे बन रहा है। जैसे कि यहाँ पे देखिए, यहाँ पे इसने इनसाइड कैंडल तो नहीं बनाई, पर यहाँ पे इसने एक हैमर टाइप कैंडल बना दी। हैमर टाइप कैंडल होती है वो भी हमें दर्शाती है, वो हमें, वो भी हमको दिखाती है वहाँ कि एक रिवर्सल होने वाला है, ट्रेंड रिवर्सल होने वाला है। यहाँ पे एक हैमर कैंडल थी, देख लीजिए, इससे हमको कंफर्मेशन, कंफर्मेशन मिल गया कि यहाँ पे एक रिवर्सल होने वाला है। पर देख लिए कितने भी कैंडल बन जाए, जितना अच्छा आपको एक कंफर्मेशन इनसाइड कैंडल से मिलता है, एक डोजी कैंडल से मिलता है ना, उससे, उससे अच्छा आपको कंफर्मेशन और किसी से नहीं मिलेगा। तो हमारे ये हो गए कंफर्मेशन के पॉइंट कि आपने कैसे आपको TRADING आइडेंटिफाई करने की यहाँ से हम लोग एंट्री ले सकते हैं, एंट्री बनाने के लिए। यहाँ पे देख लीजिए वही हुआ, आपने ड्रॉ कर रखा था, ड्रॉ से यहाँ से इतनी अच्छी खासी विक बनाई है, इंडिसिसिव बनाई है, तो यहाँ से एक आप ट्रेड ले सकते थे। सिंपली यहाँ से भी इसने देख लिया विक, आपने विक से सपोर्ट लिया है इसने। यहाँ पे, यहाँ पे मैं होता तो ट्रेड नहीं लेता, क्योंकि यहाँ पे इंडिसिसिवनेस बहुत आ रखी है, यहाँ पे मैं ट्रेड नहीं लेता। हो सकता ट्रेड अच्छा जाए, पर नहीं लेता मैं ट्रेड। ऐसे में ट्रेड कब लेना है आपको, जब ऐसे बहुत देर तक बन रहा हो और जब आपकी कैंडल बने अच्छी खासी बड़ी कैंडल बने, और जो कैंडल बने ना वो प्रीवियस जो उसके हाइज होते हैं, लोज होते हैं, अगर ऊपर जा रहा है तो उसको लो तोड़ना पड़ेगा, उसको सॉरी हाई तोड़ना पड़ेगा। जो अगर ऊपर तोड़ने वाला है, ये ऊपर तोड़ा इसने लेवल, तो प्रीवियस कैंडल का उसका हाई तोड़ना पड़ेगा। और सिंपली जब नीचे की तरफ अगर प्राइस एक्शन जा रहा है तो जो नेक्स्ट कैंडल बनना चाहिए वो आपके प्रीवियस कैंडल का लो तोड़ना चाहिए, तो आपको एक कंफर्मेशन मिल जाएगा। फिर से मैं यही कहना चाहूँगा कि हमेशा हंड्रेड परसेंट कोई चीज़ stock market में सही नहीं होती।
आपकी बस प्रोबेबिलिटी ऑफ ऑड्स जो होती है, ऑड्स होती है ना आपके जीतने या प्रोबेबिलिटी ऑफ विनिंग की, वो आपको ज़्यादा करने हैं इस तरह के कंफर्मेशन को यूज़ करके। हर बार ये ट्रिक काम नहीं करेगी और दुनिया में ऐसा मैं नहीं जानता कोई ऐसा इंसान है जो का जो, जो बोलता है कि काम करता है। पर आपको ध्यान देना है कि कितनी बार काम करेगा, जो जितनी आप जितनी बार आप इन कन्फर्मेशंस को फॉलो करोगे उतनी बार ये ट्रिक्स काम करेंगी और आप हमेशा विनिंग ट्रेड में रहोगे। चलिए हमने बात कर ली अभी तक इन चीज़ों की, TRADING LEVELS कैसे ड्रॉ करने हैं, उन TRADING LEVELS की स्ट्रेंथ पता करनी है कि कितनी हाई, कितनी अच्छी यहाँ पे सब Resistance है, कितना अच्छा Support है। तो जितना ज़्यादा उनका वो रहेगा, हैवी रहेंगे, उतना ज़्यादा उनका रिवर्सल और बाउंस देने की प्रोबेबिलिटी बढ़ जाती है। सिंपली अगर कैसे उनको प्ले करना है TRADING LEVELS को और एंट्री लेवल कैसे आइडेंटिफाई करनी कि हमको अब एंट्री लेनी है, हमको कंफर्मेशन मिल गया कैंडल से क्या कि अब हमको एंट्री लेनी है। तो ये जो मेन मेन चीज़ें थी आपने आइडेंटिफाई कर ली हैं TRADING LEVELS को ड्रॉ करने के लिए। और TRADING आप जब अभी आप आपने चलो मान लो एंट्री ले भी रहे हो तो ना, तो आपको शॉर्ट जो शॉर्ट पास पास के TRADING LEVELS हैं उनमें एंट्री मत लीजिए। आज जो वाइडर TRADING LEVELS होते हैं बड़े बड़े, उनके बीच में आपको अच्छे खासे पॉइंट्स भी मिल जाएँगे और एक अच्छा खासा मूव मिल जाएगा। इनके बीच में क्या होता है ना, एक, एक ही कैंडल में आपका ना Support और जो आपका स्टॉप लॉस रहेगा वो हिट हो जाता है, तो ये बहुत रिस्की रहता है। जैसे इधर पे इसने Support ले लिया तो आप वेट करिए, जो नेक्स्ट कैंडल बन रही है ना उसके, वो जैसे इसने इसको ब्रेक किया तब आप यहाँ पे एक लॉन्ग पोजिशन ले सकते हो। उसके अलावा ये हमने बात कर ली और आपको इतना ही जानना एक ज़रूरी, आपने इतना ही जान लिया और आपने इसी को इतना प्रैक्टिस कर लिया ना चार पाँच पॉइंट्स को, तो आप अच्छे से मास्टरी कर सकते हो TRADING LEVELS और हमेशा प्रॉफिट में रह सकते हो। लॉस में रहोगे पर लॉस आपका स्टॉप लॉस छोटा सा रहेगा, आप हिट करा के निकल जाओगे। जब प्रॉफिट में रहोगे तो अच्छा खासा प्रॉफिट लेके आप निकलोगे, तो आपको जो नेट नेट प्रॉफिट रहेगा ना हमेशा ज़्यादा ही रहेगा। ज़्यादा दिमाग मत लगाइए इतना कि क्या क्या करना है, नौटंकी करनी है। सिंपल सा होता है, सिंपल सी बात होती है। बात होता है जितनी सिंपल चीज़ होती है ना उतना ही लोग उसको कॉम्प्लेक्स कर देते हैं, उतना ही उलझ, उलझ जाते हैं इन चीज़ों में। सिंपल रखिए, सिंपल करिए, सिंपल प्ले करिए, सिंपल प्रॉफिट कमाइए, अच्छे से रहिए, ज़्यादा लालच मत करिए, ग्रीड मत करिए। तो ये हो गया, ये हमारे स्टैटिक थे। चलिए डायनामिक कर लेते हैं। मोस्टली डायनामिक ना, डायनामिक मैं ज़्यादा TRADING, डायनामिक जो TRADING LEVELS होते हैं वो हमेशा मोस्टली कंफर्मेशन के लिए यूज़ करिए उनको, ऐसे कंफर्मेशन का काम करते हैं जो आपके हमेशा डायनामिक TRADING LEVELS होते हैं। अभी लोड नहीं कर रहा है, एक सेकंड रुकिएगा। तो जो डायनामिक TRADING LEVELS होते हैं उनको आपको ना TRADING LEVELS जो स्टैटिक होती हैं उनके जितने वो स्ट्रांग नहीं होते उनको आप कंफर्मेशन की तरह, बहुत लोग बोलेंगे कि कुछ लोग, कुछ लोग ना मूविंग एवरेज होते हैं उन्हीं के, उन्हीं के अकॉर्डिंग ट्रेड लेते हैं, पर जो मैं बोल रहा हूँ वो मेरे हिसाब से जो इनको आप कंफर्मेशन की तरह यूज़ करिए, ना कि इनको आप TRADING की एंट्री के लिए, मतलब बिल्कुल TRADING LEVEL से समझ लीजिए। जितनी पावर स्टैटिक TRADING LEVELS की होती है उतनी डायनामिक की नहीं होती। डायनामिक को आपको किस तरह यूज़ करना है, आपको डायनामिक को कंफर्मेशन की तरह यूज़ करना है।
जैसे कि कोई भी जैसे कि मूविंग एवरेज हो गया, ये हमारे डायनामिक Support Resistance होते हैं। ऐसे बहुत सारे इंडिकेटर होते हैं, जैसे वी ऐप वी वैप हमारा इंडिकेटर होता है, हमारे काफ़ी इंडिकेटर, लगभग काफ़ी indicator, V WAP, moving average, exponential moving average, dynamic moving average, super trend indicators, ये सब हमारे डायनामिक TRADING LEVELS होते हैं, डायनामिक Support Resistance के लेवल होते हैं। और देख लीजिए जितना हमारा सपोर्ट हमारा प्रोवाइड कर रहे हैं ना, हमारी क्लैरिटी कहाँ पे, रिवर्सल कहाँ पे है, उतना हमारा डायनामिक प्रोवाइड नहीं कर रहा है। पर जब यहाँ पे रिवर्सल ले लिया तो रिस्क से बचने के लिए अपने जो आपने ट्रेड लिया उसको कंफर्म करने के लिए आप ना जब ये टूटे ना डायनामिक TRADING लेवल, तब आप एंट्री ले सकते हैं। क्योंकि देखिए जैसे इसने डायनामिक TRADING लेवल लिया तो नेक्स्ट टाइम ना इसने इसी डायनामिक TRADING लेवल जो हमारा मूविंग एवरेज है उससे इसने सब रेजिस्टेंस लेके वापस इसने रिवर्सल प्ले करा दिया। तो आप इसको एक कंफर्मेशन की तरह यूज़ कर सकते हो कि यहाँ से तो रिवर्सल मिल गया, इसको भी तोड़ के तोड़ दिया, तो अब आप अच्छे खासी आप, आप मतलब कि अब एंट्री हम ले लेते हैं चलिए, क्योंकि हमको हमारे पास दो दो कंफर्मेशन आ चुके हैं। डायनामिक TRADING LEVELS के लिए आप इतना ही समझना ज़रूरी रखिए। और बाकी आपने आज आप क्या सीख लिया, आपने TRADING लेवल स्ट्रैटेजी जो होती है उनको ड्रॉ करना सीख लिया, आपने इनकी जो स्ट्रेंथ होती है TRADING LEVELS की उनको आइडेंटिफाई करना सीख लिया, आपने ये सीख लिया कि आपको जब कैसा वहाँ पे प्राइस एक्शन बनेगा TRADING LEVELS पे तो आपको एंट्री लेनी है, रिवर्सल कैसे बनेगा और, और बाउंस बैक कैसे मिलेगा, अब कैसा वहाँ पे एकदम एग्जैक्टली उस लेवल पे कैसा प्राइस एक्शन होना चाहिए, कैंडल्स का कैसा कैंडल कैसी बननी चाहिए जो आपको कंफर्मेशन दे कि हाँ ये हम जो मैंने रिवर्सल का प्लान बनाया है तो रिवर्सल ही होगा, यहाँ बाउंस का प्लान बनाया तो बाउंस ही होगा। और डायनामिक और उसको भी कंफर्म करने के लिए और सेफ्टी जाने के लिए और सेफली खेलने के लिए डायनामिक जो हमारे TRADING LEVELS होते हैं, डायनामिक जो Support और Resistance की जो लाइनें होती है जैसे कि मूविंग एवरेज, वी वैप, उनको कैसे प्ले करना है। तो आज के लिए इतना ही, और उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगी हो। क्वेश्चन कुछ भी होगा पूछ लीजिएगा, बताने के लिए मैं बिल्कुल हमेशा तत्पर हूँ। एक बात और कहना चाहूँगा, मैंने आपको सिखा दिया है ना और आपने ये सीख भी लिया, और जब कल आप TRADING लोगे ना तो मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि आपका लॉस होगा, क्योंकि जो जो मेरा साइकोलॉजिकल मेरा पी थ्री जो मेरा फॉर्मूला है उसके अकॉर्डिंग जो मेन हमारा है वो प्रैक्टिस है। आपको पहले फर्स्ट टाइम में हो सकता है आपको लॉस मिल जाए, पर जब आप उसको इंटरडे प्रैक्टिस करोगे ना तो उसकी गारंटी मैं देता हूँ, मैं दे रहा हूँ गारंटी कि आप प्रॉफिट में रहोगे, पर उसके लिए आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। प्रैक्टिस से आपको ना ये हो जाएगा कि एक आपका नो, माइंड में नोशन बनने लगेगा, आप कैंडल देख के समझ जाओगे, देखते समझ जाओगे कि अरे ये होने वाला है, ये लेवल्स हमारे थे, ये बन रहे हैं, यहाँ पे इतना ओपन इंटरेस्ट बन रखा है और यहाँ पे ये हमको रिवर्सल मिलने वाला है, यहाँ पे ये सपोर्ट मिलने वाला है। आपको ये माइंड अपने आप सोच, आपका ये थॉट सामने रख देगा आपकी, आपको ज़्यादा दिमाग लगाना ही नहीं पड़ेगा। पर वो कब होगा, जब आप अच्छी खासी आपने प्रैक्टिस कर ली हो। आप एक दो दिन में आपने वीडियो देख ली और आपने कल जाके ट्रेड ले ली इसी को देख के, तो चांसेस है कि आपका लॉस हो जाएगा।
और प्रॉफिट में कब हो, आपका प्रॉफिट भी हो सकता है, ऐसा नहीं बोल रहा, आपका प्रॉफिट भी हो सकता है, पर वो आप जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे ना, आपको उतना ज़्यादा, आपको उतना ज़्यादा आपकी जो प्रोबेबिलिटी ऑफ विनिंग होती है, प्रोबेबिलिटी ऑफ जो प्रॉफिट होता है, जो पहला मेरा स्टेप है, पहला फार्मूला है पी थ्री का, साइकोलॉजिकल पी थ्री, जो मेरा पहला जो मेरा मेन पॉइंट है, प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट, वो बढ़ जाएगा आपका। वो कब बढ़ेगा जब आप जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे आप, उतना ज़्यादा आपका, आपका आप जानना चाहते भी आप समझ जाओगे देख के चार्ट को कि क्या वहाँ पे हो रहा है चार्ट में, कैसा बायर सेलर्स रिएक्ट कर रहे हैं उस लेवल पे, और आप अपना एंट्री ले सकते हो, अपना आप एग्जिट ले सकते हो उसके अकॉर्डिंगली, और उतना आप प्रॉफिट में रह सकते हो। तो ये तो मेरी पहली वीडियो थी अभी इस चीज़ को लेके, और भी पॉइंट्स होंगे जो मैं और ब्रीफली बताऊंगा। शॉर्ट में आपने ये सब सीख लिया है, अगर सीख लिया हो तो बहुत अच्छा है, नहीं सीखा हो तो फिर से देखिए, प्रैक्टिस करिए और इम्प्लीमेंट करके प्रॉफिट में रहिए। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी हो। लाइक, लाइक अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, और ऐसी वीडियो और बनाने के लिए मुझे प्रोत्साहन मिलेगा। Thank you very much.